Hello dosto, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हो Padhai_with_masti। दोस्तों Padhai_with_masti में आप लोग का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग simplification का लेक्चर नंबर तीन देखने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, जैसा कि हम लोग लेक्चर नंबर वन और टू में देखे हैं, कुछ अच्छे क्वेश्चन भी किए हैं, कुछ छोटे लेवल से लेके ऊंचे लेवल तक भी आए हैं। दोस्तों इस बार लेक्चर नंबर तीन में हम लोग अच्छे अच्छे क्वेश्चंस करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो आइए हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कुछ महत्वपूर्ण, कुछ अच्छे क्वेश्चन, हाई लेवल के क्वेश्चन उठाता हूं और करता हूं। ठीक, देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, 253 डिवाइडेड बाई 11 का 23 इक्वल टू क्या। दोस्तों इसकी वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो मैं दोस्तों सबसे पहले आप लोग को बताया हूं कि यहाँ पे पहले डिवाइड हम लोग करूं कि का करूं क्या करूं। तो इसको करने के लिए दोस्तों आप लोग सिंपली बोर्ड मास लिख लीजिए। जब आप लोग बोर्ड मास लिख लिए तो देखिए ये ब्रैकेट, ये ऑफ, ये डिवीज़न। तो पहले ऑफ आ रहा है ना दोस्तों, डिवीज़न से पहले ऑफ आ रहा है, तो ऑफ का मतलब तो का होता है, का का मतलब मैंने बताया है ये होता है, जो कि लेक्चर नंबर तीन में मैं बहुत अच्छे तरीके से इसको बताया हूँ। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे ऑफ करना है, ऑफ का मतलब का करना है। ठीक है, तो ग्यारह को तेईस से मल्टीप्लाई करना है, ग्यारह को तेईस से गुना करना है पहले, तब जाके भाग करना है। तो यहाँ से दो सौ तिरपन भागे ग्यारह का तेईस से अगर भाग करेंगे दोस्तों तो दो सौ तिरपन ही आएगा। अब दो सौ तिरपन को दो सौ तिरपन से भाग करेंगे, ग्यारह को तेईस से अगर गुना करेंगे तो दो सौ तिरपन आएगा दोस्तों। अब जब दो सौ तिरपन को दो सौ तिरपन से भाग करेंगे दोस्तों तो एक आएगा, जो कि आप लोग जानते हो इसका यही आंसर होगा। अब अगर हम लोगों को नियम नहीं मालूम होता दोस्तों बोर्ड मास का, तो सबसे पहले मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट सबसे पहले यही करते, दो सौ तिरपन को ग्यारह से भाग देने लगते, तो वहीं पे पहले स्टेप से ही गलती कर रहे होते तो आंसर गलत आता। ठीक है दोस्तों, और समय भी बहुत ज़्यादा लग जाता, समय जो लगता लगता आंसर ही गलत आ जाता दोस्तों। इसीलिए सबसे पहले ग्यारह को तेईस से गुणा करना है दोस्तों। जब गुणा कर लेंगे तब जो आएगा उसको उससे भाग करना है, बोर्ड मास के हिसाब से चलेंगे हम लोग। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, चार माइनस यक्स प्लस दो, जो कि छोटे वाले ब्रैकेट में है, फिर मल्टीप्लिकेशन चार बराबर अट्ठाईस।
बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार पूछ चुका है। यहाँ से बोलता है कि x की वैल्यू फाइंड आउट करो। तो x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम लोग सिंपल यही प्रोसेस करते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे कि ब्रैकेट को तोड़ लेंगे। अब देखो ब्रैकेट को तोड़ने के लिए पहले प्लस करूं कि पहले माइनस, तो पहले देखिए पहले ब्रैकेट पे आ गया, तो ब्रैकेट के अंदर अब आ रहा है कि पहले प्लस करूं कि माइनस, तो पहले एडिशन करूंगा तब तो सब्सट्रैक्शन करूंगा ना, पहले एडिशन करूंगा तब तो सब्सट्रैक्शन करूंगा। तो देखिए चार और दो प्लस प्लस में है तो इसको प्लस कर देता हूं, चार दो छः माइनस यक्स हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, छः माइनस यक्स, ये ब्रैकेट बंद हुआ, ये इंटू चार बराबर दो सौ सॉरी अट्ठाईस, ठीक, इतना आ गया। अब क्या है कि इस ब्रैकेट को तोड़ेंगे, अब इस ब्रैकेट को हटाएंगे तो ये चार दोनों में मल्टीप्लाई होगा, चार दोनों में क्या होगा, गुणा होगा, ठीक है। तो देखिए चार को दोनों में गुणा करो, एक बार छः में गुणा करो फिर माइनस यक्स में गुणा करो। अगर चार को छः में गुणा करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, चौबीस आएगा, माइनस, अब चार को यक्स के गुणा, यक्स से गुणा करो तो चार यक्स हो जाएगा, ठीक, यहाँ से अट्ठाईस, ठीक। अब यहाँ से दोस्तों चौबीस को इधर ले जाओ, यक्स वाले को इधर रहने दो, ठीक है, माइनस चार यक्स अगर इधर रहने दूँ मैं तो ये चौबीस को इधर ले जाओगे दोस्तों तो इधर अट्ठाईस माइनस में चौबीस आता है, जो कि आप लोगों को मालूम होगा, ठीक है। तो देखिए ये चौबीस इधर जाएगा तो माइनस में चौबीस, अब देखिए माइनस चार यक्स इक्वल टू अट्ठाईस में चौबीस गए दोस्तों चार, ठीक है। अब यहाँ से x is equal to चार अपॉन माइनस चार, अब ये चार से चार कैंसिल एक बार में जाएगा दोस्तों, तो यहाँ से x की वैल्यू माइनस एक आ गया, यही हमारा आंसर होगा, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आया होगा। अगर दोस्तों समझ में आ रहा हो तो आप लोग यार लाइक ज़रूर कर दो मेरे वीडियो को, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके दोस्तों शेयर करो, और हमारे चैनल पर नए हो तो लाइक करके सब्सक्राइब कर दो दोस्तों हमारे चैनल को, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करता हूँ, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, तगड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक माइनस बड़े वाले ब्रैकेट में पाँच, फिर माइनस करली ब्रैकेट में दो, प्लस छोटे वाले ब्रैकेट में माइनस पाँच, प्लस छः माइनस दो, छोटा वाला ब्रैकेट बंद, फिर दो, फिर करली ब्रैकेट बंद, फिर बड़ा वाला ब्रैकेट बंद। इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो क्या है दोस्तों, सिंपली हम लोगों को बोर्ड मास रूल अप्लाई करके सॉल्व कर देना है। बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन यूपीपी में पूछता है, बहुत ही ज़्यादा दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन रेलवे में पूछता है, एनटीपीसी में पूछता है दोस्तों। हर एक कंपटीशन लेवल में ये बोर्ड मास रूल दोस्तों simplification का स्कोप है, ठीक।
तो देखिए बोर्ड मास रूल सबसे पहले क्या कहता है कि सबसे पहले ब्रैकेट तोड़ो। ब्रैकेट में भी सबसे पहले बार ब्रैकेट, तब छोटा वाला ब्रैकेट, तब करली ब्रैकेट, तब जाके बड़ा वाला ब्रैकेट। दोस्तों यहाँ पे बार ब्रैकेट तो है नहीं, तो हम लोग सबसे पहले छोटा वाला ब्रैकेट तोड़ते हैं, ठीक। और सबको एज it is लिख देता हूँ। एक माइनस पाँच माइनस ऑफ दो प्लस, अब छोटे वाले ब्रैकेट को तोड़ोगे दोस्तों तो कितना आएगा, ठीक है। अब देखो माइनस छः प्लस छः, माइनस छः प्लस छः दोस्तों एक आएगा, ठीक। अब एक माइनस दो माइनस एक आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ से दो, फिर यहाँ, फिर यहाँ नोट कर दिया, ठीक है दोस्तों। समझ में आया होगा आप लोग को। माइनस पाँच में छः, छः में माइनस पाँच घटाओगे तो एक आएगा। अब एक में माइनस दो घटाओगे दोस्तों तो माइनस एक आएगा, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा कि ये दो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक। अब देखिए एक माइनस ऑफ ब्रैकेट में कितना होगा दोस्तों, एक माइनस ऑफ ब्रैकेट में देखिए पाँच माइनस ऑफ इस ब्रैकेट में दोस्तों देखिए दो माइनस दो ये होगा दोस्तों। देखिए ये दो से ये दो कैंसिल आउट हो जा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ से जो आएगा दोस्तों, पहले हम लोग को ब्रैकेट ही तो सॉल्व करना है, दो में दो जीरो कर दोगे कैंसिल आउट हो जाएगा दोस्तों। अब यहाँ से एक माइनस पाँच दोस्तों, यहाँ से आंसर जो आएगा माइनस चार, यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आया होगा दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ। पच्चीस माइनस पाँच, दो प्लस तीन, दो माइनस दो, पाँच माइनस तीन प्लस पाँच माइनस दस, बड़ा ब्रैकेट बंद, डिवाइडेड बाई चार। दोस्तों देख के आप लोग डरिए नहीं कि इतना बड़ा क्वेश्चन है, बहुत ही छोटे से टाइम में आप लोग सॉल्व करोगे सिर्फ बोर्ड मास रूल अप्लाई करके, ठीक है। तो आइए करता हूँ, सबसे पहले छोटा वाला ब्रैकेट सॉल्व करना है और सबको एज it is लिख देता हूँ मैं। पच्चीस माइनस पाँच, दो प्लस तीन, दो माइनस दो, छोटे वाले ब्रैकेट को सॉल्व कर रहा हूँ दोस्तों तो कितना आ रहा है, प्लस दो आ रहा है, ठीक है। प्लस पाँच माइनस दस डिवाइडेड बाई चार। अब दोस्तों छोटा वाला ब्रैकेट सॉल्व हो गया है, अब ये बड़ा वाला ब्रैकेट सॉल्व कर देता हूँ, ठीक है। पच्चीस माइनस पाँच, दो प्लस तीन, ठीक है, दो प्लस तीन, और ये देखिए ये ब्रैकेट लगा। अब देखो ये दो दो चार है, दो दो चार है, तो दो और प्लस पाँच, सात माइनस चार तीन, माइनस दस डिवाइडेड बाई चार। समझ में आया आप लोगों को? ये दो दो चार हो गया, दो दूनी चार, लेकिन माइनस में है क्योंकि यहाँ माइनस लगा है। देखो ये दो ये पाँच प्लस में है तो दो पाँच सात हो गया, और ये माइनस में चार है तो सात माइनस चार तीन, इतना आ गया दोस्तों। अब पच्चीस माइनस पाँच, दो प्लस तीन त्रिक का नौ माइनस दस डिवाइडेड बाई चार, इतना हो गया। देखो तीन त्रिक नौ कर दिया, अब, अब इसको सॉल्व कर लेना है। पच्चीस माइनस पाँच, देखो नौ दो ग्यारह, नौ प्लस दो ग्यारह माइनस दस एक डिवाइडेड बाई चार। यहाँ से जो आएगा दोस्तों वो पच्चीस माइनस पाँच डिवाइडेड बाई चार आ जाएगा, ठीक है। पच्चीस माइनस पाँच डिवाइडेड बाई चार आ गया। अब दोस्तों यहाँ से हम लोगों को क्या करना है, पहले माइनस करना है कि पहले डिवाइडेशन। तो पहले हम लोग डिवाइडेशन कर लेते हैं, ठीक है। पच्चीस माइनस पाँच बटा चार नहीं लिख सकता हूँ इस चीज़ को हम लोग खूब आराम से लिख सकता हूँ दोस्तों, ठीक है। ये पाँच डिवाइडेड बाई चार को पाँच बटा चार नहीं लिख सकता हूँ। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, पच्चीस चौके सौ माइनस पाँच बटा चार, यहाँ से जो आएगा दोस्तों सौ माइनस पाँच पंचानवे बटा चार। अब दोस्तों इसको अगर काट पीट के सॉल्व करोगे तो आएगा तेईस दशमलव सात पाँच आंसर आएगा, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आया होगा दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीन का चार डिवाइडेड बाई तीन इंटू दो प्लस ब्रैकेट में छोटे वाले चार प्लस दो। अब दोस्तों इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या सॉल्व करेंगे, सबसे पहले हम लोग ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, B O D M A S. अगर आप लोग डिसाइड नहीं कर पा रहे हो सबसे पहले क्या सॉल्व करना है तो आप लोगों को एक साइड में लिख लेना है बोर्ड मास। तो देखिए सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, ब्रैकेट यही है, चार प्लस दो छः हो जाएगा, ठीक है। तीन का चार डिवाइडेड बाई तीन इंटू दो प्लस छः, चार दो छः, इतना हो गया। अब क्या करना है, ऑफ, ऑफ मतलब का, का मतलब मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। अब तीन चौक बारह डिवाइडेड बाई तीन इंटू दो प्लस छः, अब क्या करना है दोस्तों, डिवाइडेशन करना है। तो अब बारह को तीन से भाग करोगे तो कितना आएगा, चार इंटू दो प्लस छः। ठीक है दोस्तों, अब क्या करना है, मल्टीप्लिकेशन करना है दोस्तों। तो इसको इसको अगर गुणा करोगे तो आठ प्लस छः, अब आठ छः कितना होगा दोस्तों, चौदह हमारा यही आंसर होगा दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आया। अगर दोस्तों आप लोग को समझ में आया तो आप लोग लाइक करो और हाँ अपने दोस्तों के पास दोस्तों शेयर करो। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों को मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।